हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम Chhattisgarh assistant professor exam के लिए लाइव टेस्ट सीरीज देखेंगे। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप सभी को गुड आफ्टरनून। दोस्तों चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज का पहला प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, देखिएगा। इनमें से Chhattisgarh के स्वतंत्रता सेनानी थे। ऑप्शन दिया हुआ है पंडित सुंदरलाल शर्मा, तात्या टोपे, नाहर सिंह और भगत सिंह। सही उत्तर कमेंट कीजिएगा और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पंडित सुंदरलाल शर्मा। पंडित सुंदरलाल शर्मा Chhattisgarh से स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे और इन्होंने समित्रा मंडल, सत्याग्रह आश्रम और सतनामी आश्रम की स्थापना की थी, ध्यान रखिएगा। दोस्तों दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिएगा। निम्न में से Chhattisgarh का प्रथम प्रभारी किस ब्रिटिश अधिकारी को बनाया गया? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, कप्तान एडमंड, कर्नल एग्नू, कप्तान Johns Nicholson, sir James Were Hogg. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन, कमेंट कीजिएगा। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा। ब्रिटिश संरक्षण काल के दौरान Chhattisgarh में नियुक्त होने वाले प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक कैप्टन एडमंड थे और इसकी नियुक्ति 1818 में हुई थी, ध्यान रखिएगा 1818 में। तीसरा प्रश्न, ब्रिटिश सरकार द्वारा किस वर्ष आपराधिक जनजाति अधिनियम पारित किया गया था? ये ब्रिटिश है। ऑप्शन दिया है अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ चौरासी, अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ तिरपन। तो इसका सही उत्तर होगा अठारह सौ इकहत्तर। अठारह सौ इकहत्तर को ब्रिटिश शासन द्वारा आपराधिक जनजाति अधिनियम पारित किया गया था। उसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं, अंग्रेजों से ठीक पहले Chhattisgarh पर इनमें से किसने शासन किया था? तो आप सभी को पता है कि 1741 से 1818 तक Chhattisgarh में मराठों ने शासन किया था। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा मराठा। Chhattisgarh में कलचुरी शासन के पश्चात मराठों का शासन स्थापित हुआ, फिर मराठों के पश्चात अंग्रेजों ने इस क्षेत्र पर अपना शासन स्थापित किया। तो मराठा से पहले कलचुरी, कलचुरी के बाद अंग्रेज, ध्यान रखिएगा इस क्रम को। आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। 1905 में इनमें से किस जिले को ओडिशा में शामिल किया गया? ऑप्शन है, देखिएगा, बेहरामपुर, संबलपुर, जसपुर और झारसुगुड़ा। इसमें से सही उत्तर क्या होगा आपको बताना है और इसका आंसर काफी आसान है।
ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। 1905 में हुए राज्यों के पुनर्गठन के दौरान मध्य प्रांत से संबलपुर जिले को ओडिशा में शामिल किया गया, जबकि बंगाल प्रांत से वर्तमान में सरगुजा संभाग को मध्य प्रांत में शामिल किया गया। तो ऑप्शन बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। छठवां प्रश्न, असहयोग आंदोलन में दुर्ग के इन वकीलों ने वकालत का परित्याग किया था। ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, उसके बाद सही कूट आपको पहचानना है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पहले देख लीजिएगा इसमें से कौन-कौन से हैं, उसके बाद नीचे हम कूट दिखाते हैं। जी, अब सही उत्तर बताइएगा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी होगा, ब, स और द. देख लेते हैं ब, स और द. ये ब, स और द. ठाकुर प्यारेलाल सिंह, घनश्याम सिंह गुप्त और रत्नाकर झा ने दुर्ग जिले के प्रसिद्ध वकील थे और उन्होंने असहयोग आंदोलन के दौरान अपना वकालत को त्याग कर दिया। तो इसमें से रामदयाल तिवारी नहीं है, बाकी तीन हैं, ध्यान रखिएगा। सातवां प्रश्न, किस ब्रिटिश ने 1818 में छत्तीसगढ़ की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित की? आपको बताना है। ऑप्शन है, देखिएगा, captain Edmund, major Agnew, Crawford और मिस सिंडोस। सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर आपको कमेंट करना है। तो दोस्तों, ब्रिटिश संरक्षण काल के दौरान छत्तीसगढ़ में नियुक्त द्वितीय ब्रिटिश अधीक्षक कैप्टन एग्नू ने छत्तीसगढ़ के राजधानी रतनपुर से स्थानांतरित कर रायपुर को बनाया। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। आठवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिएगा, भारत के संविधान निर्माण सभा में छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित व्यक्ति ब्रिटिश क्षेत्रों के ब्रिटिश क्षेत्रों से निर्वाचित हुए हैं, आपको बताना है। रविशंकर शुक्ल, ई राघवेंद्र राव, ठाकुर छेदीलाल और घनश्याम सिंह गुप्त। तो इसके बाद आपको कूट दी गई है, कूट को आपको पहचानना है। तो इसमें सही होगा ऑप्शन ए रविशंकर शुक्ल, ठाकुर छेदीलाल और घनश्याम सिंह। ठीक है, तो इसमें सही कूट जो होगा ऑप्शन डी होगा। 1946 में निर्मित संविधान सभा में छत्तीसगढ़ के ब्रिटिश प्रांत से पंडित रविशंकर शुक्ल, बैरिस्टर छेदीलाल व घनश्याम सिंह गुप्त निर्वाचित हुए थे। इसमें से घनश्याम सिंह गुप्त को हिंदी प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था, तो ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं नौवां, असहयोग आंदोलन के दौरान राय साहब की पदवी त्याग की थी, आपको बताना है। नौवां प्रश्न है। पंडित वामनराव लाखे, माधवराव सप्रे, पंडित रविशंकर शुक्ल, छेदीलाल बैरिस्टर, बैरिस्टर छेदीलाल बोलते हैं इसे। तो सही उत्तर आपको बताना है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन, कमेंट कीजिएगा। असहयोग आंदोलन के दौरान पंडित वामनराव लाखे ने अंग्रेजी शासन द्वारा दी गई राय साहब की पदवी त्याग दी, जिससे प्रसन्न होकर जनता ने उसे लोकप्रिय की उपाधि प्रदान की। तो सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए वामनराव लाखे, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दसवां प्रश्न, बिलासपुर में भारत छोड़ो आंदोलन के नेता थे। ऑप्शन दिया हुआ है ठाकुर छेदीलाल, जयनारायण पांडे, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव, राजकिशोरी वर्मा। अब इसके बाद कूट दी है, कूट को आपको देखना है और सही कूट पहचानना है जी। तो इसमें सही उत्तर होगा ऑप्शन, कूट देखिएगा फिर यहाँ से मैच कीजिएगा। तो इसमें कूट जो सही होगा एक, तीन और चार, ध्यान रखिएगा एक, तीन और चार। बैरिस्टर छेदीलाल, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव और राजकिशोर वर्मा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बिलासपुर से संबंधित नेता थे। ये जयनारायण पांडे नहीं थे, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं ग्यारहवां प्रश्न, गोलमेज सम्मेलन में कौन शामिल हुए थे, आपको बताना है। रामानुज प्रताप सिंहदेव, रामशरण सिंहदेव वाला और रामचंद्र सिंहदेव, राजमोहिनी देवी। तो इसका सही उत्तर आपको कमेंट करना है। तो दोस्तों कोरिया रियासत के रामानुजगंज प्रताप सिंह, रामानुज प्रताप सिंह ने गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे। तो ऑप्शन होगा रामानुज प्रताप, और उन्होंने शासन प्रमुख प्रमुखों का नेतृत्व भी किया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं बारहवां प्रश्न, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस रायपुर के गांधी चौक में किसने झंडा फहराया था? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, देखिएगा। ठाकुर प्यारेलाल, पंडित लक्ष्मीनारायण दास, वामनराव लाखे और शिवदास डागा। तो दोस्तों पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को नागपुर के सीताबड़ी किले में पंडित रविशंकर शुक्ल ने तिरंगा फहराया। रायपुर के गांधी चौक में वामनराव लाखे ने, जबकि पुलिस लाइन में आर के पाटिल ने तिरंगा फहराया। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? वामनराव लाखे, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं तेरहवां प्रश्न, 18 जनवरी 1941 को बिलासपुर में आयोजित छत्तीसगढ़ विभाग हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? ऑप्शन दी हुई है, सही ऑप्शन आपको चुनना है।
बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? दोस्तों 18 जनवरी 1941 को बिलासपुर में आयोजित Chhattisgarh विभाग हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष सरयू प्रसाद त्रिपाठी थे, तो ऑप्शन बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, चौदह प्रश्न, विख्यात सोना खान जमींदारी स्थित है बलौदाबाजार तहसील में, बागबाहरा तहसील में, बिलाईगढ़ तहसील में, इंदिरा वाणागढ़ तहसील में। तो सही उत्तर आप सभी को पता है, इसमें ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है, बलौदाबाजार तहसील में स्थित है। काफ़ी आसान प्रश्न है। उसके बाद देखिए पंद्रहवा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय रायपुर के डिप्टी कमिश्नर कौन थे? Major Agnew, captain Elliot, major Sidwell और कर्नल फ्रेजर। सही उत्तर आपको बताना है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। तो इसका सही उत्तर आप सभी को पता है, चार्ल्स इलियट अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान रायपुर के डिप्टी कमिश्नर थे, तो ऑप्शन बी सही होगा, चार्ल्स इलियट। आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट प्रश्न है, 1907 में देश की प्रथम छात्र हड़ताल किसके नेतृत्व में नांदगांव स्टेट हाई स्कूल में हुई थी? घनश्याम गुप्त, ठाकुर जगमोहन, ठाकुर प्यारेलाल सिंह, बुधराम साहू। तो सही उत्तर आपको बताना है, कमेंट कीजिए इसका सही उत्तर क्या होगा। ठाकुर प्यारेलाल सिंह के नेतृत्व में 1907 में देश की प्रथम छात्र हड़ताल राजनांदगांव स्टेट हाई स्कूल में हुई, तो ऑप्शन सी सही होगा। तो दोस्तों आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर आप हमें मैसेज डायरेक्ट कर सकते हैं, ट्वीट पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं और ईमेल करके जानकारी पा सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा।